दोस्तों 2 September 2023 ये वो तारीख है जिस दिन Bihar STET के लिए वेबसाइट फिर से ओपन हुई है और वेबसाइट वर्तमान में चल भी रही है। आपके सामने मैं लाइव इसके बारे में डेमो दे रहा हूँ। ये दस बज के पचपन मिनट हुए हैं। इसके पहले एक अलग प्रकार की नोटिस आ रही थी मेंटेनेंस वाली, वो हट गई है, वेबसाइट अब वर्किंग में है। बहुत सारे अभ्यर्थी ये जानना चाहते हैं कि उन्होंने अभी तक आवेदन किया है, क्या वो आवेदन कर सकते हैं या नहीं, मतलब आवेदन नहीं किया था अभी तक, क्या वो आवेदन कर सकते हैं। कुछ अभ्यर्थी ऐसे भी हैं जो कि ये सवाल पूछ रहे हैं कि वो ओवर एज नहीं हैं तो क्या वो आवेदन कर सकते हैं। सारे आंसर आपको यहाँ पर मिलने वाले हैं, आप लोग बहुत ही ध्यान से वीडियो को देखिए। देखो फ्रेंड्स, जो Notification आया है, Notification में हर बात बिल्कुल क्लियर कर दी गई है और इसका मतलब ये भी है कि बहुत सारे लोग इस Notification को केयरफुली पढ़ नहीं रहे हैं। देखो यहाँ पर क्या लिखा गया है वो हर बात ध्यान से समझिए। कहा जा रहा है कि माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा एस टी ई टी 2023 के आयोजन के संबंध में आवश्यक सूचना। क्या सूचना है कि यहाँ पर बताया जा रहा है कि विज्ञप्ति संख्या पी आर दो सौ चौबीस बटा दो हज़ार तेईस, पी आर दो सौ चौंतीस बटा दो हज़ार तेईस, पी आर दो सौ चौवन बटा दो हज़ार तेईस और पी आर दो सौ छिहत्तर बटा दो हज़ार तेईस के क्रम में माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा एस टी ई टी 2023 में सम्मिलित होने वाले अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि याचिका संख्या बारह पाँच सौ साठ बटा दो हज़ार तेईस में माननीय उच्च न्यायालय पटना द्वारा पारित न्यायादेश के आलोक में। अब आगे की लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से समझिए। माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा एस टी ई टी पेपर वन के विषय हिंदी, अंग्रेजी, गणित, विज्ञान, सामाजिक विज्ञान, संस्कृत और उर्दू। विषय ध्यान से देखिएगा, हिंदी, अंग्रेजी, गणित, विज्ञान, सामाजिक विज्ञान, संस्कृत और उर्दू। और एस टी ई टी का जो पेपर टू है उसमें अंग्रेजी, गणित, भौतिकी, रसायन शास्त्र, प्राणी शास्त्र, वनस्पति शास्त्र, कंप्यूटर साइंस, मैथिली और वाणिज्य में सभी कोटि के प्रशिक्षित अभ्यर्थियों को निर्धारित अधिकतम आयु सीमा में चार वर्ष की छूट कब से कब तक, एक अगस्त 2019 से 1 अगस्त 2023 तक की अवधि में ओवर एज अभ्यर्थियों के लिए देय होगी। किसको देय होगी? जो ओवर एज हो चुके हैं उनके लिए देय होगी। तो ध्यान समझिए, यहाँ पर लिखा जा रहा है कि संबंधित अभ्यर्थियों को, यानी कि जो 1 अगस्त 2019 से 1 अगस्त 2023 के बीच में ओवर एज हो रहे हैं, उन अभ्यर्थियों के बारे में कहा जा रहा है कि संबंधित अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि समिति के विज्ञप्ति संख्या पी आर दो दो सौ चौबीस बटा दो हज़ार तेईस, दो सौ चौंतीस बटा दो हज़ार तेईस और दो सौ चौवन बटा दो हज़ार तेईस और पी आर दो सौ छिहत्तर बटा दो हज़ार तेईस के आलोक में दिनांक 2 September के अपराह्न 5 बजे तक समिति की जो वेबसाइट है B S E B S T E T dot com पर आवेदन कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर फ्रेश कैंडिडेट के लिए नहीं कहा जा रहा है, यानी कि अगर आप ओवर एज नहीं हैं, आवेदन नहीं किए हैं तो आपके लिए यह नोटिस नहीं है। यह नोटिस किसके लिए है? ये नोटिस उनके लिए है जो देखो कोर्ट के आदेश पर वेबसाइट खुली है तो सिर्फ उन्हीं लोगों को शामिल किया गया है जिनको कोर्ट ने उम्र सीमा में राहत दी है। ओवर एज वालों के लिए ये राहत है। दूसरी बात ये कही जा रही है कि उक्त परीक्षा हेतु जिन अभ्यर्थियों द्वारा आवेदन पत्र भरा गया है, देखो अभी आगे भी सुनो, ठीक है, तो उक्त परीक्षा हेतु जिन अभ्यर्थियों द्वारा आवेदन पत्र भरा गया है और जिसके आलोक में समिति द्वारा प्रवेश पत्र जारी किया जा चुका है, उन्हें सूचित किया जाता है कि प्रवेश पत्र में पिता नाम, माता का नाम, जन्मतिथि, लिंग, कोटि, दिव्यांग कोटि और एक्स सर्विसमैन कैटेगरी में यदि कोई त्रुटि है तो वैसे अभ्यर्थी दिनांक 2 सितंबर को 5 बजे तक जो वेबसाइट है उस पर लॉगिन करके अपना वांछित सुधार सुनिश्चित कर सकते हैं। तो ये कहा जा रहा है कि शेष जो निर्देश हैं वो यथावत रहेंगे। विज्ञप्ति संख्या 224, 234, 254 और 276 के लिए जो विशेष निर्देश हैं वो यथावत रहेंगे। तो ये बात अब आप अच्छे से समझ लीजिए। वेबसाइट पर भी ये बात यहाँ पर स्पष्ट रूप से लिखी गई है। इंपॉर्टेंट डेट्स के बीच में यहाँ पर ये पढ़िए आप, लिखा गया है कि एस टी टी एग्जाम 2023 के लिए पूर्व में जारी विज्ञप्ति में अंकित पेपर 1 और पेपर 2 के निर्धारित विषयों के लिए दिनांक 1 अगस्त 2019 से 1 अगस्त 2023 तक की अवधि में सिर्फ, ध्यान सुनिए क्या लिख रहा है कि 1 अगस्त 2019 से 1 अगस्त 2023 तक की अवधि में सिर्फ उन अभ्यर्थियों के लिए अधिकतम आयु सीमा में 4 वर्ष की छूट दी जाती है, ठीक है, और 2/9/2023 के 5 बजे तक आवेदन कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो लिखा गया है उसके मुताबिक 2 सितंबर को जो छूट मिल रही है आवेदन की, वो किसके लिए है? जिनको 4 साल की छूट मिल रही है, ठीक है। अच्छा, आवेदन कैसे करना है ये इंपॉर्टेंट लिंक यहाँ पर दिया गया है। एडवर्टीजमेंट आप यहाँ से पढ़ सकते हैं, एडवर्टीजमेंट में कोई खास नहीं है, एडवर्टीजमेंट तो आप जानते ही हैं, ये एडवर्टीजमेंट है, इसको आप पढ़ लीजिए, ठीक है। इसके बाद न्यू यूजर अपना रजिस्ट्रेशन कैसे करेंगे, यहाँ पर करेंगे। तो इसके लिए क्या-क्या है ये आप देख लीजिए। यहाँ पर जो डिक्लेरेशन है वो आप अच्छे से पढ़ लेंगे, ठीक है। कुछ मुख्य बातें मैं आपको बता देता हूँ, जैसे कि कैच मेमोरी को क्लियर कर लीजिएगा, कंट्रोल प्लस एस दबा के, उसके बाद फॉर्म भरिए। और do not send hard copy of the confirmation page, ठीक है। Only Indian nationals fulfilling eligibility criteria can apply for S T T, ये भी ध्यान दीजिएगा कि सभी राज्यों के जो अभ्यर्थी हैं वो इसमें आवेदन कर सकते हैं।
वैलिड ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर होना चाहिए। बाकी जो सिचुएशंस हैं उसको आप पढ़ लीजिए। जनरल इंस्ट्रक्शंस दिए गए वो भी पढ़ने के बाद यहाँ I agree पर क्लिक करना है। क्लिक here to proceed पर आपको क्लिक कर देना है। जब आप यहाँ पर क्लिक करेंगे उसके बाद आपका जो फॉर्म है वो ओपन हो जाएगा और इसमें सबसे पहले आपको अपने ज़िले का चुनाव करना है, ठीक है। ज़िला आप चुन लेंगे। ज़िला चुनने के बाद किसके लिए अप्लाई कर रहे हैं, पेपर वन, पेपर टू या दोनों के लिए। अपना नाम डालिए यहाँ पर, subject offered for paper one, तो मान लेते हैं कि ये आपका हिंदी है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यहाँ से ले लेंगे आप, ठीक है, जो भी आपकी एलिजिबिलिटी हो। इसके बाद पेपर टू पे आ जाइए, जो भी आपका दूसरा पेपर हो, ठीक है। तो इसके बाद फिर यहाँ पर जो एलिजिबिलिटी आधारित करते हो वो सेलेक्ट कर लीजिए। यहाँ पर आपको अपना नाम डालना है, चलिए मैं अपना नाम डाल देता हूँ। आपके माता का क्या नाम है वो आप यहाँ पर डाल देंगे। पिता का क्या नाम है वो आप यहाँ पर डाल दीजिए, ठीक है। जेंडर आप अपना यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। कास्ट क्या है आपकी, S C, S T, B C जो भी हैं आप सेलेक्ट कर लीजिए। डिफरेंसली abled yes are no, तो ठीक है। मोबाइल नंबर आप अपना डाल देंगे, जो भी आपका मोबाइल नंबर हो वो आप यहाँ पर डाल सकते हैं। उसके बाद आप अपना ईमेल एड्रेस जो कुछ भी हो वो आप यहाँ पर डाल दीजिए, ठीक है। और इसके बाद फिर यहाँ पर आपको एक्स सर्विसमैन अगर हैं तो yes or no, length of service ये तो तब आएगा जब, और डेट ऑफ बर्थ, ठीक है, डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ से ले लेना है। यहाँ पर आप चेक करेंगे, चेक करने के बाद रजिस्टर पर आप क्लिक कर देंगे तो रजिस्टर हो जाएंगे। उसके बाद फर्दर जो प्रोसेस है वहाँ पर आपको जाना है। तो फॉर्म भरने का यही तरीका है और इसी तरीके से आप फॉर्म भरेंगे, ठीक है। जो अभ्यर्थी करेक्शन करना चाहते हैं, जैसा कि आपने यहाँ पर देखा था कि बताया जा रहा है कि जो अभ्यर्थी फॉर्म भर चुके हैं, प्रवेश पत्र जारी किया जा चुका है, उन्हें सूचित किया जाता है कि प्रवेश पत्र में अगर पिता का नाम, माता का नाम, जन्मतिथि, लिंग, कोटि जो कुछ भी है, तो उनको यहाँ पर लॉगिन पर पहले क्लिक करना होगा। जब आप लॉगिन पर क्लिक कर लेंगे उसके बाद फिर आप लॉगिन करेंगे, ठीक है। लॉगिन करने के बाद फिर आपका जो फॉर्म है वो ओपन हो जाएगा। मोबाइल नंबर, ओटीपी डाल के लॉगिन कर लीजिए, फिर आपका फॉर्म जो है ओपन हो जाएगा। और फॉर्म ओपन होने के बाद फिर जो प्रक्रिया है यहाँ पर जो चीज़ें बताई गई हैं वो यहाँ पर आप जो है समझ सकते हैं, कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि अब आपकी जो कन्फ्यूज़न है वो दूर होगी होगी, क्योंकि परीक्षा भी बिल्कुल निकट है, तो शायद इसी वजह से जो नए अभ्यर्थी हैं उनको जो है यहाँ पर अवसर नहीं दिया गया है। सिर्फ उन्हीं लोगों के लिए वेबसाइट खुली है जिन लोगों को चार साल की उम्र सीमा में छूट मिली है। हालांकि एक बार आप पुनः पूरी वेबसाइट को ध्यान से देख लें, जो अनुदेश दिए गए हैं उसको भी पढ़ लें। आ, मैं अपने पूरे संज्ञान में जानकारी को यथावत और सही रूप में आपको बताने का प्रयास कर रहा हूं, लेकिन चीज़ें जो होती हैं वो समय समय पर बदलती रहती हैं। हो सकता है कि वीडियो आप बाद में देखें तो, तो कुछ करेक्शन हो जाए। तो आपसे यही कहूँगा कि आप वेबसाइट पर विजिट करें और जो भी नई नोटिस है उसको ज़रूर फॉलो करें, उसको देखें, अपने विवेक का इस्तेमाल करें और फॉर्म भरें, ठीक है।
तो क्योंकि थोड़ी देर के बाद ही सूचनाएं बदल रही हैं आजकल बड़ी तीव्र गति से, तो फिलहाल जब मैं वीडियो बना रहा हूँ तो यही जानकारी है एज इट इज़ मैं आपके सामने इसे रख रहा हूँ। मैं आपको पुनः यहाँ पर बताना चाहूँगा कि ये जो अनुदेश दिया गया है इसको आप पढ़ लें। इसका यही मतलब निकलता है कि पेपर एक और पेपर दो के निर्धारित विषयों के लिए दिनांक एक अगस्त 2019 से एक अगस्त 2023 तक की अवधि में सिर्फ उन अभ्यर्थियों के लिए जिनकी अधिकतम आयु सीमा चार वर्ष, जो मतलब जो ओवर एज हो चुके हैं उनको चार साल की छूट है, उन्हीं के लिए दो सितंबर के शाम पाँच बजे तक वो अपना आवेदन कर सकते हैं। सिर्फ उन्हीं के लिए वेबसाइट ओपन है। बाकी आप खुद ही अवलोकन कर लें।